जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्प स्टेडी क्लासे स्वे सुमिज जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल तीनों ही कालों की टॉफ सिक्ष्टी रचनाए यानि की 20 टॉफ रचनाए आद सकते हैं और जो भी साती अभी तक वाट्सप ग्रुफ से नहीं जुड़े हैं वो 9098609291 यह वाट्सप नमबर है और दोस्तों जो भी साती जॉइन मेंबर बनना चाहते हैं चैनल के वो जॉइन मेंबर भी बन सकते हैं दोस्तों आपको जॉइन बटन पर किलिक करना है और तो तीन प्लान आपके सामने होंगे तीन प्लान में दोस्तों सबसे पहले होगा सिलबर प्लान जो की मात्र आपको 69 रोपे पे करना है और गोल्ड प्लान जो की 169 रोपे और एक दोस्तों डायमंड प्लान जो की आपको 299 रोपे पे करके आप जॉइन मेंबर बन सकते हैं तो सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करें, start करते हैं दोस्तो आज का ए वीडियो, ठीक है? जिन भी सातियों ने सब्सकाइब नहीं किया है वो please सब्सकाइब जरूर कर देंगे, ठीक है? तो start करेंगे आज का ए वीडियो पर्माल रासों के रिचनाकार कौन है? तो क्या करना पड़ेगा जगना पड़ेगा इस चोर लोग क्या करती है दूसरों का माल चुराती है तो वो रात में जगती है जग से बनेगा आपका जगनिक और क्या चुराती है परमाल दूसरों का माल चुराती है चोर रात में जग कर तो जगनिक ठीक है परमाल चुराना ह तो जगना पड़ेगा तो जगनेक परमाल रासो जैसे एक याला खंड कहा जाता है और ये दोस्तों इसके जो रचेता है वो कोने जगनेक हैं ठीक है सबी लोगों को वैसे पता होगा अंगला है बीसल देव रासो के रचनाकार कोने कई बार एकजाम में पूछी जाती है जब रासो के रचनाकार कौन है वो है नर्पती नाल नर्पती और नर्पती दोस्तों कितने होते हैं हैना बीस नहीं होते बोले बीस पती नहीं होते एक पती होता है हैना बीस पती नहीं होते बीस क्या नहीं होते पती नहीं होते तो नर्पती बीस नर्पती नहीं होते एक होता ह ठीक है तो बीसल देवरासों के रचनाकार कौन होंगे नरपती नाल ठीक है और अजमेर के सासक से संबंदित थे दोस्तों है ना ये जो बीसल देवरासी है और गीती का बमाना जाता है है इसको आपको याद रखना है अंगला है कीरती लता के रचनाकार कौन है कीरती लता दो में विद्या नहीं है उसकी कीरती नहीं फेलेगी तो जो कीरती फेलेगी कब फेलेगी जब विद्या है तो विद्या पती है ना तो कीरती लता विद्या पती ठीक है विद्या है तो कीरती फेलेगी तो कीरती लता विद्या पती और दोस्तों आपको पता होगा कि विद्या प कीर्थी पता का कौन सी थी कीर्थी पता का और एक थी दोस्तों इनकी पदा वली ठीक है तो यह इनकी रचनाएं थी तीन तो पद लता पता का पद लता पता का ऐसे याद रखेंगे पद लता पता का तो यह तीन रचनाएं आपको याद रखना है और जिसमें जिसमें विद् आप वर्न लिखते हो वर्न है ना जैसे आ अनार का आ आम का ये क्या कहलाते है वर्न तो वर्न आप अंधेरे में पढ़ोगे कि जोती में पढ़ोगे वर्ण अंधेरे में नहीं पढ़ना है हमें जोती में पढ़ना है जोती यानि कि उजाले में पढ़ना है तो वर्ण हमें जोती में पढ़ना है तो जोत्री सर ठाक और है ना वर्ण रतना करके रचना कार कौन होगे जोत्री सर ठाक और जो बिकल्प नमबर आपका भी है वो विलको सही हो जाएगा अब मैं कभी पूछूँ आपसे बर्न रतना कर वो ले सर बर्न तो हमें जोती में पढ़ना है तो जोत्री सर ठाकोर ठीके अगला है राउल बेल की रिचनाकार कौन है दोस्तों आपको ट्रिक भी बताना है कौन सी कभी आप सोते ही हो और कोई बेल बजा दे तो सोने में रोडा बन जाती है कौन सोने में रोडा बन जाती है बेल सोने में रोडा बन जाती है बेल तो राउल बेल और बेल बन जाती है क्या रोडा तो राउल बेल की रिचनाकार कौन होंगे रोडा कभी रोडा कभी यानि कि बेल को सही हो जाएगा ठीक है आपने कभी-कभी अनुगाओ किया होगा दोस्तों जैसे ही आप सोए और किसी ने बेल बजा दी बाहर से तो रोला वन जाती आपके सोने में तो रोला कभी की है रावल बेल ठीक है अंगला है डोला मारूरा दूहा की रिचना कार कौन है दोस्त और कोन होगे कुसल लाव है इड़े को ढोल बजा रहा है क्योंकि ये क्या है कुसल है डोल बजाने में है ना टो ढोला मारूरा दूहा और ढोल भाही व Auswगे जो फिलकुल सही आंसर होगा अंगला है दोस्तु बिजए-पाल-्राशिंगी-शन्यní फिलम देखिए है शनी देवल अकेले और शनी देवल क्या करते हैं विजय प्राप्त करने के लिए नल उखाड देते हैं विजय प्राप्त करने के लिए क्या उखाड देते हैं नल यह देखो हाथ में विजय प्राप्त करने के लिए उन्होंने नल उखाड दिया तो विजय स प्रत्वी राज रासो के रचनाकार कौन है दोस्तों प्रत्वी राज रासो और आपको पता है यह प्रत्वी है और इसका एक मात्र उपगरह कौन है चंद्रमा तो यहां पर प्रत्वी आया है तो इसका उपगरह भी कहां पर आएगा यहां उपगरह आ जाएगा तो जवाहरे खुसरवी की रचनाकार कौन है? जवाहरे खुसरवी और आपको पता है कि जवाहर, हीरा, मौती, जवाहर ये किसके पास होंगे? गरीब के पास की अमीर के पास? ये देखो, ये जवाहर हैं, हीरा, मौती, जवाहर और ये जवाहर जो होंगे वो किसके पास होंगे? अमीर ब्यक्ति के पास होंगे कि गरीब ब्यक्ति के तो आपने विल्को सही आंज पहचाना है कि सरामीर के पास होंगे तो जबाहरे खुसरवी की जो रचना होगी वो किसकी होगी अमीर खुसरो और खुसरवी से तो खुसरो है तो खुसरवी ठीक है अगला question आपको बताना है दोस्तों जै मैंक जस्चंदरिका की रचनाकार कौन है तो चार बेकलप है और आपको पता है दोस्तों कि जब एक पती एक पतनी अपने पती के लिए करवाचोध की ब्रत रखती हो जब चली मैंसे बहचांद को देखती है तो चांद कैसा न जलाता ह है मधोर कैसा नजर आता है मधोर तो मधुकर है ना मैंक मतलब भी चंद्रमा होता है और चंद्रमा की चंद्रिका को जब पतनी देखती है तो जो चंद्रिका है वो कैसी नजर आती है मधोर तो मदुकर है ना जै मैंक जस्चंद्री का कैसी नंजर आ रही है मदौर से मदुकर ठीक है जै मैंक जस्चंद्री का चंद्री का नंजर आ रही है मदौर तो मदुकर ठीक है यानि कि जो सा नमबर है वो आपका बिल्कु सही हो जाएगा सा नमबर ठीक है अंगला है खुमान रास खुमान एक पद्वी भी थी, सेवाजी की है ना, इन्हें खुमान की पद्वी दी गई थी, और खुमान रासों की जो रचनाकार होंगे, वो कौन होंगे, दल पती बेजय, खुमान से बनेगा दोस्तों आपका गुमान, और हम बोलते ना, कि गोरे रंग पर ना इतना गुमा कर, कभी-कभी कोई दल का पती बेजय प्राप्त करता है, तो उसे गुमान हो जाता है, गुमान, तो गुमान से खुमान, गुमान से खुमान है ना, दल का पती अगर बेजय हो जाता है, तो उसे गुमान हो जाता है, तो खुमान, तो खुमान रासों की रचनाकार दल पती इस प्रिकार से आपको याद रहना है दोहा कोस की रचनकार कॉन है दोस्तु आपको पता भी तो है आप बोलोगे सर दोहा सुनाओ सर दोहा सुनाओ तो सर से सरहपा और दोहा सुनाओ से सो दोहा कोस है ना ट्रेक अगर मैं इधर लिख दूँ कि ट्रेक सर दोहा सुनाओ सर से सरहपा दोहा से दोहा कोस तो दोहा कोस की रचनाकार सरहपा ठीक है अंगला है स्रापकाचार की रचनाकार कौन है हिंदी की प्रत्रम रचना मानी जाती है दोस्तों और ये जो स्राबकाचार है आपको पता है कि जेंधर में बैक्ति जब भगवान के पास जाता है तो स्राबक बन के जाता है भगवान के पास है ना है ना और भगवान को क्या बोलता है देव तो स्राबक जाता है किसके पास देव के पास, स्राबक बन कर जाता है वेक्ति, देव के पास, तो स्राबक चार के रचनकार कौन होंगे, देव सेन, ये देखो, ये वेक्ति स्राबक बन कर गया है, किसके पास, भगवान या फिर देव के पास, ठीक है, तो स्राबक बन के जाना है, देव के पास, तो स्राबक स्रापकाचार की रचनकार देवसेन, 933 इसका रचनकार माना जाता, 933 एस भी ठीक है, स्रापकाचार की और प्रतम रचना है हिंदी की, अंगला है बुद्धी रास की रचनकार कौन है, बुद्धी रास, दोस्तों आपको पता है कि हम बोलते हैं कि वो बुद्धी साली लोग बुद्धी रास साली भद्र सूरी और किसी किसी की तो साली भी बहुत बुद्धी मान बहुती है बोलते हैं जिस जिसकी साधी हो गई बोले मेरी साली बहुत बुद्धी मान है है ना तो बुद्धी से बुद्धी और बुद्धी साली ऐसे याद रखना बुद्धी साली वो आपको बताना है दोस्तों आपको पता है कि रेबंत गिरी एक परबत था जैन धर्म से संबंदित परबत है रेबंत गिरी और रेबंत गिरी की पर विजय प्राप्त करनी थी बहुत सारे राजा सोचते थे कि रेबंत गिरी पर क्या करनी है विजय विजय प्राप्त करनी है का जैसे इंसूरी की रचना है यानि कि आपका जो बिकल्प नमर सी है वो सही हो जाएगा अंगला है चंदन बाला रास की रचना कार कौन है दोस्तों चंदन बाला हम जब मंदिर जाते हैं तो चंदन की आस लगा के जाते हैं चंदन की आस यह देखो यह महासाय चंदन की आस वाला रास किस की होगी आस से आसगू है ना चंदन की आस इतना याद करना चंदन की आस तो आसगू कभी की है कुमार पाल पिर्ती बोत के रचनाकार कौन है कुमार पाल पिर्ती बोत दोस्तों आपको पता होगा आज कल के जो कुमार हैं वो सौम रस बहुत पी रहे हैं सौम ह सूरी है ना डी नंबर आपका पिलकूसाही हो जाएगा कुमार पाल पृतिबोथ करचनाकार सौम पृत सूरी करचनाकार कौन है कछोडी रास आपको बता है दोस्तों आपसे मैं पूछ यह बजार गए थे द्वित कफ्छुली हाँ मैंने तिलक लगाकर प्रग्या ली है ना इस प्रकार से मैंने प्रग्या ली तिलक लगाकर तो प्रग्या तिलक कछुली रास बोले कछुली रास कछुली तो बोले हाँ ली प्रग्या ली प्रग्या है ना तो प्रग्या तिलक कछुली प्रग्या तिलक प्रग्या तिलक यह देखो यह तिलक लगाकर क्या ले रहा है प्रग्या ले रहे हैं प्रग्या यानि की प्रतिग्या ले रहे हैं तो कच्छू ली प्रतिग्या ली तिलक लगाकर ठीक है इस प्रकार से जैचंद प्रकास की रचनाकार कौन है दोस्तो चार बिकल्प हैं और आपको पता है दो केदारनात में तो केदार भट चंद्रमा का प्रकास करना है कहां केदारनात में तो केदारनात भट केदार भट की रचना है जय चंद प्रकास जय मयंक जस्त चंद्री का यह मधुकर की है है ना और जय चंद प्रकास यह केदार भट की है ठीक है अंगला है दोस्तो हमीर रासो की रचनाकार कौन है दलपती बिजय सारंग धर के दार नात के दार वट या फिर स्वाम प्रफ सूरी तो हमीर रासो कई बार पूची गई है याद रख लेना इस सारंग धर की है किसकी है सारंग धर ठीक है हमीर रासो सारंग धर सबसे पहले आप से प्रस्न पूँचा जाएगा और टरेकँ आपको बतानी उत्तर आपको बतानी होगी, फिर टरेक मैं आपको बताऊँगा सबसे पहले आपको बताना भरत मिलाप, सत्यबती कथा और अंगद पैज की रचना कार कौन है इस चार बेकलब हैं दोस्तो चारों मैंसे आपको बताना है दो सेकंड आपको दिये जाती हैं और आपका बिल्कों सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा इस्वरदास इस्वरदास दोस्तो हमारे इस्वर कौन है पोले हमारे इस्वर तो कौन है स्री राम है स्री राम है तो स गथा सत्त होती है तो इस्वरदास हैना इस्वर की किरपा से अंगद ने पैर जमाया था आपको बता होगा लंका में हैना अंगद ने कहा कि ये तो मेरे स्रीराम की किरपा है तो किसकी किरपा से इस्वर की किरपा से स्रीराम की किरपा से तो भरत मिलाप भरत का मिलाप हुआ यानि कि स्री राम से सत्त बती कथा इस्वर की कथा सत्त होती है और अंगद ने पैर जमाया इस्वर की किरपा से तो अंगद पैज भी किसकी होगी इस्वर दास की ठीक है ऐसे याद रखेंगे भरत मिलाप, सत्त बती कथा और अंगद पैज ये तीनों ही रचना हैं दोस्तों ये आपको बन दिख रहा है ये आपको पूरा बन दिख रहा है और बन में मिरगा को मार रहे हैं है ना सिराम मिरगा के पीछे दोड़ रहे हैं बन में तो मिरगा के पीछे दोड़ रहे हैं कहां पर बन में तो कुतुबन कुतुबन ठीक है है ना बन में मिरगा के पीछे रचनाकार कौन होगे कुतुबन यानि कि दी नमर आपका बिल्कुछ सही होगा और दोस्तों आपको पता है कि इस रचना को मिरगावती को जो है आचार रामचन सुकुने सूफी काबधारा की पिर्थम रचना भी माना है है ना तो यह चीज भी आपको याद रखनी है अगला देखो अबध बिलास की रचनाकार कौन है अबध बिलास दोस्तों आपने मैंने आपको कई बार बताया है कि अबध का लाल अबध का लाल है ना अब वो गाना पड़ती ना कि बना की अबध पुरी ससुराल बराते को को जहते तो अबध का लाल इतना वस्याद रखना अब पद्विलास किरेचनाकार कौन होंगे, लालदास, यानि कि आपका D-Number बिल्को साही हो जाएगा, अगला देख़ो, रामायड महाना तक किरेचनाकार कौन है, दोस्तों आपको पता है, आप रामायड पढ़ते हो, और आपको पता है, कि रामायड हमारी क्या है, प्राण है, तो रामाण महानाटक की रिचिता कौन होंगे एक कॉस्चिन पूछा गया है कई बार रामाण हमारी प्राण है तो प्राण चंद चोहान है ना प्राण चंद चोहान यानि की सा नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा रामाण हमारी प्राण है तो प्राण चंद चोहान ठीक अग्र नहीं जाना चाहिए आपका ध्यान अग्र नहीं जाना चाहिए ध्यान नहीं जाना चाहिए तो ध्यान मंजरी और कहा नहीं जाना चाहिए अग्र तो इसके रचनाकार कौन होंगे अग्रदास ठीक है ध्यान मंजरी के रचनाकार अग्रदास ध्यान अग्र कहीं नहीं एनि कि जो B नमबर है वो आपका बिलकु सही हो जाएगा हनुमान नाटक के रिचनाकार कौन है दोस्तों आपको बताना है इसके पहले मैंने लगभग 30 से 35 वीडियो दोस्तों टिर्की वीडियो डाल दिये हैं वो जरूर देखेंगे सब कुछ याद करवा दिया हिंदी साहित में और हनुमान नाटक और दोस्तों आप हनुमान के बात करोगे है ना तो हनुमान ने दिखा दिया कि मेरे हिर्दय में राम है ऐसे सीना पार के चित्र में देखो मेरे हिर्दय में स्री राम है कौन है स्री राम तो हनुमान नाटक जो होगा वो किसका होगा वो किसका होगा हिर्दाय राम, हिर्दाय राम का, क्योंकि हिर्दाय में कौन है, हनुमान के हिर्दाय में कौन है, राम, तो हिर्दाय राम, बोले देख लो हिर्दाय राम है, है ना, तो हनुमान नाटक के रिचनाकार हिर्दाय राम, हनुमान के हिर्दाय में राम ब्राजमान है, तो हनुमान तो आप बोलोगे यार साइट में जाके हसलो, साइट में जाके हसलो, अगर हसना ही है तो, है ना, तो इनसे बोल दो, साइट में जाके हसलें, तो हसलें, तो हंसा वली, और साइट में, तो इसाइट, असाइट, साइट, साइट, है ना, साइट से साइट, तो हसें, साइट में जाके तो aside ठीक है हनसा वली ये aside की रचना है site में जाकर हसो तो हसो site में तो हनसा वली aside की ठीक है अंगला है रूप मंजरी के रचनाकार कौन है दोस्तों चार विकल्प है और मैंने कई बार आपको याद करवाया है यहाँ पर देखो रूप मंजरी के जो रचनाकार है वो कौन है नंददास नंददास है अब नंद दोस्तों आपको पता है यह देखो इस सास बहू और नंद है ना और आप जल्दी बताओ रूप किसका अच्छा लग रहा है रूप किसका अच्छा लग रहा है किसका नंद का बोले नंद का र अच्छा है इसलिए नंददास की रचना कौनसी हो जाएगी रूप मंजरी अब आप से कभी पूछा जाएगा रूप मंजरी वो लिए रूप तो नंद का अच्छा है सर तो नंददास है ना याद रख लेना कष्ण भक्ति साका के एक अभी थे और इनके गुरू का नाम था बिठ थलनात तो नंददास बी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा और दोस्तो आपको बताना भी है लाश्ट में की सबसे अच्छी टरेक कौनसी लगी है ग्यान दीप की रचना कार कौन है चार बेकलब हैं दोस्तो दो सेक्ड में आपको उत्तर बताना है और आपको पता है कि ज्यान नया नभी नभी ज्यान सीखना चाहिए पुराना नहीं नभी नभी ज्यान हमें सीखते जाना चाहिए नभी नभी तो ज्यान दीप की रचना कार कौन होंगे पुलिसर नभी नभी ज्यान सीखना है तो कौन सेक्ड नभी है नभी नभी नया नया तो ज्यान दीप, यानि कि जो A number है, वो विल्को सही हो जाएगा, अंगला है, भक्त माल की रचना कार कौन है, भक्त माल, आपको पता है, कि अगर भक्तों को नभ में जाने मिले, तो ये नभ में भी चले जाएगे, बोले इस्वर नभ में हैं अब आप यहां से चले जाओ तो भक्त भक्ती के लिए नभ में चले जाएंगे तो भक्त माल की रचनाकार कौन होगे भक्त भक्ती के लिए कहां जा रहे नभ में तो नाभादास है ना नभ में तो नाभादास भक्त माल की रचनाकार नाभादास त अक्तमाल नावा दासे इस प्रकार से कई बार पूची गई है अंगला है आपको वर्वे रामायर की रचना कार कौन है दोस्तों आपको पता है कि मैंने आपको याद करवाईंती तुलसी दास की पूरी रचना है कौन सी रचना ब्रज में है कौन सी अबदी में है मैंने आपक ठीक है तो बर्बे रामायण दोस्तों किसकी है तुलसी दास की अब इसको कैसे याद रखोगे अब ये तुलसी दास की रचना है तो इन्होंने रामचरत मानस की रचना की है तो इन्होंने बार-बार रामायण पड़ी होगी की नहीं देखो ए इन्होंने बार-बार अगला बताना है आपको अनुराग मतलब होता है प्रेम अर्था प्यार तो आपको बताना है कि यह देखो नूर जहां नूर जहां इतनी सुंदर थी कि इन से सभी क्या करते थे अनुराग रखते थे प्रेम रखते थे है ना तो कौन नूर जहां बहुत सुंदर थी तो इन से लोग क्या करते थे प्रेम करते थे अनुराग रखते थे तो अनुराग बासुरी की रचनाकार कौन होंगे नूर मुहमद नूर मुहमद बोले अनुराग किस से रखते थे नूर से अनुराग किस से पूँची भी गई है छहताई वारता की रचनाकार कौण है दोस्तों चार विकल्पें और एक चीज़ बताना कि यहाँ पर आया है ताई और आपको पता है सबकी घर में ताई और ताउ होते हैं ताउ जी ताई जी होते तो ताई क्या करती है, नारायन की बारता सुनाती हैं, सुनाती हैं कि नहीं आपके घर में सुनाती होंगी, ताई नारायन की बारता सुनाती हैं, तो छेताई बारता की रेचनाकार कौन होंगे, नारायन की बारता सुनाते हैं तो नारायन दास, यह देखो लच्छमी नारायन ये लच्छमी नाराण है और लच्छमी नाराण की बारता सुनाते हैं नाराण की हैना कौन ताई तो छेटाई बारता नाराण दास यानि कि आपका जो उत्तर है वो ए नमबर बिलको सही हो जाएगा ठीक है दोस्तो दान लीला की रचनाकार कौन है दान लीला और आपको पता है दोस्तों कि जो दान करते हैं और हमेशा दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन दाता है जो दान नहीं करते हैं उन्हें नहीं पता ये चीज लेकिन जो दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन दाता है तो दान लिला की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे दान लिला की रचनाकार होंगे दोस्तों कौन परमानन्द आता है तो परमानन्द आता है तो परमानन्द आता है तो दान से दान लिला और रसकान की भी है और परमानन्द की है है ना ये भी आपको याद रखनी है ठीक है दान लीला की रचनाकार राम चंद्रिका की रचनाकार कौन है दोस्तों आपको पता है यसे छंदों को आजायब घर कहा किसे किस ने कहा राम स्वरूप चतुर्वेदी ने ये चीज भी आपको याद रखनी है राम स्वरूप चमक रहे तो राम चंद्रिका किसकी रचना होगी क्या चमक रहे केस चमक रहे तो केस अधास है ना यहां पर देखो राम के केस चंद्रिका से चमक रहे तो राम चंद्रिका केस अधास ठीक है राम चंद्रिका केस अधास अधिकांस लोगों को पता है है ना अंगला है अनेका की नंद हो गई ठीकें दूसरी नंद क्या हो गई नंद बाबा हो गई है ना तो अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो नंद दास रूप अच्छा है नंद का तो रूप मंजरी नंददास नंद के अनेकर्थ निकलते हैं तो नंददास है ना नंद के अनेकर्थ निकलते हैं तो अनेकर्थ मंजरी नंददास यानि कि जो सी नंबर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा अब मैं कभी पूछूँ आपसे अनेकार्थ मंजरी किसकी है तो आप बताओगे सीधे से सर कि अनेकर्थ निकलते हैं नंद के एक नंद कार्थ होता है बहू की नंद एक नंद कार्थ होता है नंद बाबा तो यह से अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो अनेकार्थ मंजरी बैसे ही भक्त नामावली और दोस्तों जो भक्त लोग होते हैं ओरिजनल भक्त होते हैं इनके नाव ये प्रत्वी है और ये उत्री धुर्ब ये दक्ष्णी धुर्ब तो इनके नाम धुर्बों पर लिखवाना है भक्तों के नाम धुर्बों पर लिखवाना है इतना वसिया दक्ष्री ध्रोब है ना और इनके नाम कहा लिखवाना है ध्रोबों पर लिखवाना है भक्तों के नाम तो ध्रोबदास की रिचना होगी कौन भक्त नाम अवली ठीक है अंगला है सुदामा चरित की रिचना कार कौन है दोस्तों यह जो सीन है आपने यह बाला वीडियो सोदामा जी तो सोदामा चरत की रचनाकार कौन होगे नरूत्तम दास है ना नरूत्तम दास इनकी मित्रता बहुत अमर थी दोस्तों है ना आपने देखा होगा जिसने भी देखा है वो देखता ही रह जाता है सीन और सोदामा चरत यहनी कि सोदामा नरों में उत्तम थे तो नर ठीक है अंगला है सीतायन की रचनाकार कौन है दोस्तों सीतायन यानि कि 19 का उत्तर आपको बताना है मैंने बहुत सारी रचनाय इसलिए नहीं रखी तुलशीदास की सूर्दास की कि आपको पता है और मैंने पहले भी करवा दी है ऐसी रचनाय रखी है जो परिक्छाओं में आती है और आपको पता भी ना हो ऐसी कुछ कठिन सी बागी तो आपको तुलशीदास की पता है कबिर दास की बीजग पता है वह रख सकते थे लेकिन बहुत भी हम पर बता देंगे बाद में लेकिन अभी बहुत ही महत्पून और थोड़ी सी कठिन वाली सीतायन की रचना क कौन है दोस्तों आपको पता है कि सीता किस की प्रिया थी यह देखो सीता राम की प्रिया थी सीता राम की प्रिया थी तो राम प्रिया सरनदास और राम की सरनदास में रहती थी तो राम प्रिया सरनदास तो राम की प्रिया कौन थी सीता तो सीता यान की रिचनाकार कौन आनममर है वो आपका बिलकुस सही हो जाएगा ठीक है अंगला बताना है दोस्तों युगल सतक की रचनाकार कौन है ये चार बिकल्प है और आपको देख रहा होगा बैगन रखा भटा भटा आपके सामने रखा है भटा एक भटा नहीं रखा कितने भटा रखे हैं युगल भ युग से युगल और युगल काय का युगल है ये भटा का युगल है तो स्री भट युगल से युगल सतक और युगल सतक स्री भट है ना भट याद कर ली ना भटा के भट के भटा के क्या युगल भटा के युग तो युगल सतक स्री भट ठीक है अब जो आपका कोस्च और चार बिकलब में दो सेकंड आपको दीये जाते हैं तब तक मैं आपको बता दूँ कि सब्द को रताइन देव हैना हम बोलते तेना यहाँ रासन पानी देव सब्द कहा, दो रासन पानी डेव तो देव से देव कभी यानि कि आपका जो स्री नम्बर है वो विल्कुस सही हो जाएगा सब्द को अब कैसे याद रखोगे सब्द को रासन पानी देव यानि की सानमबर ठीक है अगला है कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार कौन है दोस्तो दोस्तो आपको कुछ नया करना होगा रचना अगर याद करनी है तो बेवहारे की जीवन से ज याद करवाया कैसे याद करवाया है कि कुल की चिंता सभी को रहती है आपको भी रहती है हमें भी अपने कुल की चिंता रहती है आपको भी अपने कुल की चिंता रहती है तो यहां पर आया है कुल और कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे चिंता रहत जाते हैं और आपको पता है कि जब ब्रह होता है किसी ब्यक्ति को तो उसको कुछ समझ में नहीं आता वो कैसा हो जाता है बिलकुल बोधा हो जाता है अपनों तियार तुम तो बोधा हो गए हो है ना ब्रह जब होता है ब्यक्ति को तो वो उसको कुछ समझ में नहीं आता और बोधा बन जाता है तो ब्रह बारीस की रचनाकार कौन होंगे बोधा बोधा कभी होंगे यानि सा नम्मर आपका बिलकु सही हो जाएगा जब ब्रह की बारीस होती है तो ब्रह की बोधा बन जाता है वैसे ही रचना है ब्रह बारीस और ब्रह बारीस की रचनाकार कौन है बोध याद रख लेना यह सिर्फ रिलेट और याद करने का तरीका है ठीक है तो सानम्मर आपका बिलकुस सही हो जाएगा अंगला देखो चंद माला की रचना कार कौन है दोस्तों बहुती वड़ीया रचना पूची जाती है यह चंद माला कई बार पूची गई है कि सवदास जी क बिज्ञान गीता राम चंदरी का चंद माला यह रचना है पूची जाती है इनकी कभी प्रिया रसक प्रिया लेकिन यह चंद माला आपको याद नहीं होती दोस्तों लेकिन आज याद हो जाएगी कि चंद की माला हमें कहां पहनना है केसों में यह देखो केसों में हमें चं buyers रचनाकार के रचनाकार कोन है दोस्तो सबसे इंपॉर्टेंट रचना है रेटिकाल की और हमेसा पूछी जाती तो कब यूरत रचनाकार चार बिकलब हुआ इस को पिख रकार से अगला है मादबानल काम कंदला की रिचनाकार को है गया दोस्तों नलका काम करते करते आलम बिगड़ जाता है क्या बिगड़ जाता है नल का काम करते करते आलम बिगड़ गया यानि कि जो आनम्मर है वो बिल्कु सही होगा नल मादवा नल काम कंदला काम करते करते नल का काम करते करते आलम बिगड़ गया तो आलम जी इसकी रचनाकार होंगे यानि कि बिकल्प नम्मर आपका आलम के लिए है एक आलम के लिए और माधवानल काम कंदला ये दो रचना है आलम की है ना तो आलम आपका बिलकुँ सही हो जाएगा है ना अगला है दोस्तो रतन हजारा की रचनाकार कौन है इससे पहले लगबग 25 वीडियो टिर्की वीडियो मैंने डाले हैं पूरे संपरदा है पूरी रचना है बहुत सारी चीज़ें याद करवा दी साहित अकादमी से पुरुस्कुत रचना है ग्यान पीट ब्यास सम्मान से सब कुछ याद करवाया हिंदी साहित में तो प्लेलिस्ट में जाकर के अवस्य देखना है और रतन हजारा की जो रचनाकार है वो कौन है और एक चीज़ बताना दोस्तो हजारों रतन कहां पर हैं प्रतिवी में या आकास में हजारों रतन कहां पर हैं प्रतिवी में यान निदि का वास्तौिक नामता प्रतवी से हैं तो याद रख लेना रतन हजारा रस निदि या फिर प्रतवी से तो साम नम्हीं आपके यह पर बिल्कुल सही हो जाएगा अंगला क्षिचन है दुस्तों सकुंतला नाटक की रचनाकार कौन है, चार विकल्प हैं, देखो आपने रामायन महानाटक पूछा गया, आपसे हनुमान नाटक आपसे पूछ लिए अगा परिक्षों में और सकुन्तला नाटक, ये तीनों नाटक पूछे जाते हैं दोस्तों, है ना हनुमान नाटक हिर्दयराम, है और रामायन महानाटक प्राणचंद चोहान और इस सकुन्तला नाटक भी आपको याद रखना है, और इस सकुन्तला नाटक करने से बाज नहीं आती, तो बाज नहीं आती तो नेवाज, संकुन्तला नाटक करने से बाज नहीं आती तो नेवाज, और दोस्तों, रामायन महा नाटक में आपको याद करवाया था कि रामायड महानाटक, रामायड हमारी क्या है, प्राण है, तो प्राण चंद चोहान है ना, और हनुमान नाटक, तो हनुमान जो है, अपने हिर्दय में राम को रखते हैं, तो हिर्दय राम, हनुमान नाटक, हिर्दय राम, रामायड प् दोस्तो प्रबोध पचासा की रचनाकार कौन है चार बिकल्पें आपको कमेंट में जरूर लिखते जाना है अपने कमेंट है ना और लास्ट में एक प्रस्ण चेलेंज प्रस्ण आपको दूँगा जिसका उत्तर आपको बताना होता है और प्रबोध पचासा की जो रचनाका अको दोस्तो 50 पदम क्या एं? 50 कदम चलना हैं तो पदमाकर इन तो पदमाकर इनकी रचना येne गंगा लहरी है जगज दुनोद है तीर वोध पच्चास है ये रचना हमीचा पूछी जाती है पर पदमाकर जी की तीक है? अंगला प्रस नहें है हित तरंगणी की रचनाकार कौन है हित तरंगणी के बताना है दोस्तों अब एक चीज बताना कि अगर दोस्तों आपके उपर किरपा राम की हो जाए किरपा राम की हो जाए तो आपका हित होगा किया होगा हित होगा ना किरपा राम की हो जाए तो हित होगा तो हित तरंगणी की रचनाकार कौन होंगे हित तरंगणी की रचनाकार होंगे दोस्तो किरपा राम और हिम तरंगणी आपने पड़ा होगा माखलाल चतरवेदी का हिम तरंगणी है ना हिम तरंगणी माखलाल चतरवेदी की और हित तरंगणी किरपा राम की क्योंकि हित किरपा राम की होती है तो हित होता है यानि कि जो आपका ए नम्मर है वो बिल्कुँ सही हो जाएगा ठीक है अंगला है अध्यात्मे प्रकास की रचनाकार कौन है दोस्तों अगर आप अध्यात्म करोगे अध्यात्मे से जुड़ जाओगे अध्यात्मे यानि कि भगवान की सुक्देव मिस्त्र अध्यात्म का प्रकास आपके जीवन में आ जाए तो आपको क्या मिलेगा सुखδ दियात्म हो जाएंग मैं 105 अलंगारों की बात की गई दोस्तों बैसे भरतमुनी ने चार अलंगार बताई हैं हैं रहाज बूसर्ण बूसर्ण की रचनकार कौन हैं और이스 dear साल दसक है, सिवराज भूषण है, और अंगला है, यमुना लहरी की ते चनाकार कौन है, चार बिकलप आपको दिये जाते हैं, दोस्तों, यमुना, और आपको पता है, गंगा लहरी पदमा करकी है, लेकिन यमुना लहरी, यमुना में कौन कूंद गएते, सेस्नांग था ना, ग्वाल तो ग्वाल कभी की रचना होगी कौन सी यमुना लहरी है चित्र के माद्य हमसे देखो दोस्तो यह सेस नांग है और यमुना में इस सेस नांग को पकड़ने कुंद गए थे ग्वाल यानि की स्रीकर्ष्ण है ना यमुना लहरी तो यमुना लहरी ग्वाल कभी की और लहरी पदमा करकी ये चीज़ याद रखनी है अंगला है सभा मंदन की रचनाकार कौन है सभा मंदन दोस्तों सभा कोई सी हो सभा आपने देखी होगी दुनिया में बहुत सारी सभाएं होती है लेकिन सभाओं में गरीबों का बोल बाला नहीं होता किसका होता है अमीरों का अ आप ने देखा होगा अमीरों का बोलबाला होता है तो सभा मंदन की रिचनाकार को नोगे अमीरों का होता है तो अमीर दास कौन होंगे अमीर दास अब याद रख लेना मैं पूछूँगा सभा मंदन किसका है तो आप बोलोगे सर सभा में गरीबों की पूछ नहीं होती अमीरों का बोल बाला होता है तो अमीर दास ठीके यानि कि सा नम्मर आपका बिल्कुस सही होगा और अगर ट्रिक अच्छी लगे तो कमेंटों बता देना और कौन सी सबसे अच्छी ट्रिक लगी है वो भी आपको कमेंटों बताना है इसके लता की रचनाकार कौन है दोस्तों चार बिकल्पे इसके लता और आपको पता है कि रीती काल में कौन सा ऐसा कभी है जो इसकी लताएं फैला रहा था कौन फेला रहा था आपको पता है कि इसके की लताएं फेला रहा था तो वो फेला रहा था गहनानंद कभी थे जो इसके की लताएं फेला रहे थे यानि कि जो डी नम्मर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा है ना और इनकी प्रेमिका का नाम था सुजान है ना और सुजान के प्रेम में ये अपनी लताएं फैला रहती तो इसक लता सुजान के इसक में लताएं फैला रहती कौन घनानंद यानी डी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो सुधा निधी की रचनाकार कौन है अब चार बिकल्प में दो सिकंड आपको दिये जाते है सुधा निधी सुधा मतला होता है दोस्तो अमरत है ना और अमरत की निधी जैसा समझते हैं अगर बच्चों कोई तोस्ट या ब्रेड मिल जाए तो बच्चे क्या समझते हैं सुधा मिल गया जैसे सुधा की निधी मिल गई क्या मिल जाए तोस्ट मिल जाए तोस्ट मलब त कभी है अंगला है दोस्तों नौरस तरंग की रचनाकार को नौरस आपको पता है दोस्तों आप बोलते हो सर मुझसे नौरस नहीं बनते नौरस नस रस हम पढ़ते ना कितने होते हैं नौ होते हैं नौ है ना दो मिलाके 11 हो जाते हैं देके नौरस आप पढ़ते हो तो नौरस म अगर आपको पिर्बीन होना है तो क्या है यहाँ पर पिर्बीन कुछ-कुछ लोग नौरस में पिर्बीन होते हैं यहना बहुत सारे लोग नौरस में पिर्बीन हैं हम बोलती नहीं आप तो नौरस में पिर्बीन हो तो बैनी पिर्बीन यानि सा नम्मर आपका बिलकुस सही ह यह यादगे लेकिन सुजान के पैर में क्या आ गई सूजण आगई तो सूधन कभी है सूजन आ गई तो सूधन कभी सूजान चरित की रचनाकार कौन होंगे सूधन कभी क्योंकि सूजान के प्यार में क्या गई सूजन तो सूधन इस प्रकार से याद रखेंगे अंगला है अंग दरपन की रचनाकार कौन है दोस्तो फोटो में देखो जरा अंग दरपन है ना अपने अंगों को दरपन में देखकर क्या लेते हैं लोग रस लेते हैं तो रस लीन रस लीन अंग को अंग को दरपन में देखकर रस लीन है ना अंग को दरपन में देखकर रस सेनकार कुन है दूस्तों काब व कलप द्रों हमने कभ ITरतना क bisher परी त ξी कि हमारी सेना जो है वह रतन है और दोस्तों आपको पता होगा ऑद होती है वह ब्रक्षों की ओट ले कर के बचब दुस्मनों पर क्या करती है su तो काईपर ओट लेकर के कल्प ब्रक्ष आपने सुना होगा एक कल्प ब्रक्ष नाम सुना होगा कल्प कल्प आया है तो कल्प एक ब्रक्ष होता है और ब्रक्ष की ओट लेकर के हैना हमारी सेना क्या करती है दुस्मनों पर बार करती है तो कौन करती है सेना तो काब कल्प द् ये से अनापती की रचनाय हो जाएंगी जो हमेशा पूची जाती है ठीक है दोस्तों अब आपको बताना है कौन सी ट्रिक सबसे अच्छी लगी है कमेंट में जरूर आपको बताना है जितने लोग भी देख रहे हैं ठीक है और साथ ये चेलेंज प्रसने आपका कि इसक नामा की रचनाकार आपको बताना है हैना कमेंट में आपको लिखना है कि सर इसक नामा की रचनाकार ये हैं ठीक है आप लिखेंगे और ये चार कभी दिये हैं इनकी अगर रचनाएं आपको याद आती है तो ये चार रचन चारों कभी की रचनाएं भी आप लिखा करें ठीक है अब दोस्तों आपको क्या करना है, WhatsApp ग्रोफ से जुड़ना है, जिसका नंबर मैंने आपको दे दिया, 9098609291, ठीक है, यह आपको WhatsApp ग्रोफ है, इस WhatsApp नंबर पर आप मेंसेज करेंगे, आपको ग्रोफ की लिंक मिल जाएगी, ठीक है, साथ ही एक अपना टेलिग्राम ग्रोफ है, IAS Study Trick, यह टेलिग्राम ग्रोफ है, तो आप यह टेलिग्राम ग्रोफ से जोड़ सकते हो, ठीक है, और वीडियो को लाइक, और इस प्रकार से सब्सकाइब का बटन दवा कर, बेल आइकन को जरूर दवाएं दोस्तों, वीडियो के लिए वस इतना ही, जय हिन्द!